adipurush पर बड़ा बवाल मच गया है। सभी लोगों के reaction आ रहे हैं। इंडस्ट्री के कई लोग हैं जो adipurush पर भड़कते नजर आए हैं। इसमें सीता का रोल करने वाली दीपिका चिखलिया का नाम शामिल है। इसके अलावा मुकेश खन्ना ने भी बुरी तरह adipurush की टीम को स्लैम किया है। लेकिन अब तक एक शख्स चुप है और उस शख्स की चुप्पी पर सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिर जो लेडी जानी जाती है हिंदुइज्म के लिए लड़ने के लिए, देश के लिए लड़ने के लिए, देश की धरोहर को बचाने के लिए वो किसी से भी पंगा ले लेती है, वो पंगा गर्ल चुप क्यों है? मैं बात कर रही हूं kangana ranaut की। adipurush फिल्म पर सबने कुछ ना कुछ कहा है, kangana ranaut ने अभी तक कुछ नहीं कहा है। जबकि बात करें kangana की तो जिन प्रोजेक्ट से उनका लेना देना नहीं होता है उनमें भी वो कूद पड़ती है, बट adipurush को लेकर kangana ने कुछ भी नहीं कहा। kangana ने ऐसा क्यों किया ये तो नहीं पता, लेकिन कुछ ऑप्शंस हैं जो हम लेकर चल रहे हैं कि शायद ये रीजंस हैं इसीलिए kangana चुप है। इसका पहला रीजन है कि kangana आज adipurush के लिए कुछ बोलेगी, आज adipurush को बॉयकॉट करवाएगी तो कल kangana की फिल्म बॉयकॉट होगी जिसमें वो खुद सीता का रोल कर रही है। आज अगर adipurush पर kangana ने सवाल खड़ा किया तो सीता पर भी लोग सवाल खड़ा करेंगे। हम सब जानते हैं कि kangana साउथ की एक बड़े बजट की फिल्म में सीता का किरदार निभा रही है और इस फिल्म की अनाउंसमेंट भी kangana कर चुकी है। ऐसे में kangana पंगा नहीं लेना चाहती है और इसीलिए kangana चुप है। दूसरी चीज यह है कि prabhas kangana की लाइफ में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ना सिर्फ prabhas के साथ kangana ने अपने साउथ करियर की शुरुआत की, बल्कि prabhas के साथ kangana काम भी करना चाहती है। बॉलीवुड में kangana का हर किसी से पंगा है, कोई भी हीरो kangana के साथ काम करने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में अगर kangana को कोई ऐसी फिल्म करनी है जिसमें एक सुपरस्टार की ज़रूरत है तो फिर kangana को साउथ वालों से बना के रखनी पड़ेगी। तीसरा कारण ये कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में kangana के पास जो फिल्में हैं वो बची खुची है। कुछ फिल्में kangana खुद प्रोड्यूस कर रही है और कुछ उनके कॉन्टैक्ट्स के लेवल पर आ रही है। बॉलीवुड इंडस्ट्री के कोई भी बड़े प्रोडक्शन हाउसेस इस वक्त kangana के साथ फिल्म नहीं कर रहे हैं और पिछले कुछ समय से अगर देखा जाए तो kangana साउथ के प्रोड्यूसर्स और बाहर के प्रोड्यूसर्स के साथ ही काम कर रही है। फिर चाहे उनकी मणिकर्णिका फिल्म हो, थलाइवी फिल्म हो, उसमें कहीं ना कहीं साउथ से ही बिजनेस आ रहा है। इसीलिए बॉलीवुड में पंगा लेने के बाद अब kangana नहीं चाहती कि साउथ इंडस्ट्री में भी वो कोई ऐसी कंट्रोवर्सी का हिस्सा बन जाए जिससे बॉलीवुड वालों ने जैसे किनारा किया है साउथ वाले भी उनसे किनारा कर ले। शायद इसीलिए kangana चुप है। वेल, इन रीज़न के अलावा अगर कोई और रीज़न आपको लगता है kangana की चुप्पी पर तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। फिल्म adipurush को लेकर बड़ा बवाल सभी तरफ खड़ा है और तो और फिल्म के मेकर्स को अब नोटिसेस भी मिलने लगे हैं।